हेलो फ्रेंड्स, chapter 2 से example 1 करेंगे। Write 5 equivalent fractions of three by five. Three by five के 5 equivalent fractions लिखिए। पहले इक्विवेलेंट फ्रैक्शन का कॉन्सेप्ट एक बार फिर से समझ लीजिए। इक्विवेलेंट फ्रैक्शन हम उन fractions को बोलते हैं जिनकी सिंपलेस्ट फॉर्म कटने के बाद बिल्कुल सेम आती है। जैसे कि एक एग्जांपल बता रहा हूं, 20 में से 10 नंबर आए किसी बच्चे के और किसी बच्चे के 50 में से 25 नंबर आए, तो ये जो दोनों बच्चे हैं ना, ये, ये बोल सकते हैं कि हमारे मार्क्स इक्वल आए हैं। देखिए 50% ही तो आ रहे हैं यहाँ पे भी। अगर इसका सिंपली, सिंपल फॉर्म में निकालता हूँ, सिंपलेस्ट फॉर्म, तो ये वन बाई टू आ गया। यहाँ पे मैं इसको काटता हूँ तो ट्वेंटी फाइव वन ज़ार ट्वेंटी फाइव टू ज़ार आ गया, ये भी वन बाई टू आ गया। तो जब सिंपलेस्ट फॉर्म fractions की बिल्कुल सेम आती है, वो fractions जो है ना आपके इक्विवेलेंट फ्रैक्शन होते हैं। इक्विवेलेंट फ्रैक्शन पता करने के लिए हम दो तरीकों का इस्तेमाल कर सकते हैं। या तो किसी गिवन फ्रैक्शन को सेम सेम नंबर से हम मल्टीप्लाई कर दें ऊपर और नीचे। जैसे वन बाय टू को अगर मैं यहाँ पे 25 से मल्टीप्लाई करता हूँ दोनों जगह पे, तो ऊपर 25 आ गया, नीचे 50 आ गया। अगर वन बाय टू को मैं दोनों जगह पे 5 से मल्टीप्लाई करता हूँ तो 5 आ गया और ऊपर में 10 आ गया। देखिए यहाँ भी मार्क्स आधे हैं, यहाँ भी मार्क्स आधे ही हैं, कुछ घट बढ़ नहीं रहा है, फ्रैक्शन की शक्ल अलग दिख रही है, लेकिन मार्क्स अगर परसेंटेज निकालोगे तो ये 50% ही आ रहा है। अगर वन बाय टू को मैं यहाँ पे 10 से मल्टीप्लाई करता हूँ दोनों जगह पे, तो ये टेन अपॉन ट्वेंटी आ गया, ये भी आधे ही मार्क्स हैं। तो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालने के लिए आप गिवन फ्रैक्शन को ऊपर और नीचे सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर दो अलग अलग से, जैसे यहाँ 25 से किया, यहाँ 5 से किया, यहाँ 10 से किया, तो जितने भी आपके आंसर आएंगे वो सारे के सारे इक्विवेलेंट फ्रैक्शन ही बोले जाएंगे। और सेम नंबर से अगर आप डिवाइड करोगे और जो रिजल्ट आएगा वो भी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन ही बोला जाएगा। कंडीशन ये है कि अगर आपका डिवीजन हो रहा है तो, लेकिन डिवीजन से हम इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना मुश्किल हो जाता है, हम सिंपली मल्टीप्लाई कर देते हैं ऊपर और नीचे। तो ये होता है इक्विवेलेंट फ्रैक्शन का कॉन्सेप्ट। हमें यहाँ पे निकालना है थ्री बाय फाइव के इक्विवेलेंट fractions. तो थ्री बाय फाइव को मैं ऊपर और नीचे किसी भी सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। लेट सपोज मैं 2 से कर देता हूँ, तो थ्री टू ज़ार सिक्स हो गया और फाइव टू ज़ार टेन हो गया। तो सिक्स अपॉन टेन जो है थ्री बाय फाइव का एक इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है। मेरे को 5 निकालना है ना, मैं ऐसे 5 कर देता हूँ, एक मैंने कर दिया। अब थ्री बाय फाइव को मैं सेम नंबर थ्री से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। थ्री थ्री ज़ार नाइन हो गया, फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन हो गया। तो ये जो नाइन अपॉन फिफ्टीन है ये भी इसका एक इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है। अब मैं थ्री बाय फाइव को किसी और सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, मैं लेट सपोज फोर से कर देता हूँ। ये आपकी चॉइस है, ऐसा नहीं है लाइन से ही करना है, टू थ्री फोर फाइव सिक्स, जो मन करे आपका आप उससे मल्टीप्लाई कर सकते हो, लेकिन ध्यान देना ऊपर नीचे सेम नंबर होना चाहिए। थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व हो गया और फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी हो गया, तो ये भी एक इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है थ्री बाई फाइव का। एक और निकालता हूँ, थ्री बाई फाइव को मैं अब फाइव से मल्टीप्लाई कर देता हूँ ऊपर और नीचे, तो थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन हो गया और फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव हो गया, चार हो गए। एक और निकाल देता हूँ मैं, थ्री बाई फाइव को मैं सिक्स से मल्टीप्लाई कर देता हूँ ऊपर और नीचे, तो थ्री सिक्स ज़ार एटीन हो गया और फाइव सिक्स ज़ार थर्टी हो गया। तो ये जो नंबर आप देख रहे हो six by ten, nine by fifteen, twelve by twenty, fifteen by twenty five और एटीन बाय थर्टी, ये सब के सब इसके इक्विवेलेंट fractions हैं। अगर आपसे और भी पूछता तो आप और भी निकाल देते। एक एक्स्ट्रा निकाल के दिखा देता हूँ, थ्री बाय फाइव का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन, रैंडमली कोई भी नंबर मैं लिख दूं, बस ऊपर नीचे सेम होना चाहिए। अगर मैं यहाँ पे लेट सपोज टेन लिखता हूँ तो यहाँ भी मैं टेन ही लिखूंगा, तो थ्री टेन ज़ा थर्टी हो गया और फाइव टेन ज़ा फिफ्टी हो गया। ये भी एक इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है। तो याद सिंपल इतना ही रखना है कि इक्विवेलेंट फ्रैक्शन आपसे कहा जाए निकालने के लिए, तो जो फ्रैक्शन आपको दे रखा है उसके ऊपर नीचे यानी न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में सेम नंबर से आप मल्टीप्लाई कर दो, आपके आंसर्स आ जाएंगे। क्वेश्चन खत्म।